हेलो एवरीवन, मैं हूं प्रियंका और Simple Saral Kitchen में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ आटे से बने हुए ज़ीरा बिस्किट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये छोटे-छोटे हार्ट्स वाले बिस्किट की रेसिपी और ये बहुत ही ज़्यादा खस्ता है और बहुत ही टेस्टी हैं ये बिस्किट्स। तो चलिए शुरू करते हैं आज के बिस्किट की रेसिपी। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई रखी है और उसमें मैंने ये एक चम्मच साबुत ज़ीरा लिया है और ज़ीरे को हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे एक से डेढ़ मिनट के लिए। तो ये देखिए, ये हमने रोस्ट कर लिया है, इसको हम निकाल लेते हैं। ये देखिए हल्का सा रोस्ट हो चुका है। इससे बिस्किट में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तब एक बर्तन में मैंने ले लिया है एक कप गेहूं का आटा, वन फोर्थ कप पिसी हुई चीनी, दो चम्मच बिल्कुल बारीक वाली सूजी ले रही हूँ। ये भुना हुआ जो हमने ज़ीरा रखा था वो डाल देंगे। और यहाँ पर मैं पहले ढाई चम्मच इसमें रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ मोयन देने के लिए। तो ये ढाई चम्मच मैंने अभी डाला है। और यहाँ पर ये दो चुटकी मैं बेकिंग सोडा डाल रही हूँ, थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ तीन चार चुटकी के करीब। अब इसको पहले हाथों से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो इसमें हमने ऑयल डाला है वो अच्छे से इस आटे में एब्जॉर्ब हो जाए और बढ़िया सा इसका मोयन तैयार हो। तो एक चम्मच ऑयल मैं और डाल रही हूँ इसमें, मुझे कम लग रहा था तो टोटल मैंने साढ़े तीन चम्मच ऑयल डाला है इसमें मोयन देने के लिए। अच्छे से मिक्स करते हुए इसको हमने मिला लिया है और अभी ये बाइंड करेंगे तो ये देखिए बाइंड होना चाहिए ऐसे, तो ये बिल्कुल परफेक्ट है मोयन। तो अब यहाँ पर मैंने आधा कप के करीब दूध लिया है, बिल्कुल नॉर्मल दूध है ये, नॉर्मल टेम्परेचर का बॉईल किया हुआ। और अब इसको हमें थोड़ा-थोड़ा डाल करके इसको एक सॉफ्ट डो बना लेना है। तो दूध ज़्यादा नहीं डालना है, बहुत ही थोड़ा-थोड़ा डालना है। ये देखिए एक बढ़िया सा डो हमारा तैयार हो गया है। लगभग एक चौथाई कप दूध हमें लगा है और ये सॉफ्ट डो हमारा तैयार हो गया है। पंद्रह मिनट के लिए इसको रेस्ट पे रख देते हैं। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब इसको हम निकाल लेते हैं और एक बार हल्का सा चिकना कर लेते हैं। तो अब ये हल्का हल्का देख सकते हैं स्टिकी है। तो पहले इसको हम ऐसे मसल करके थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे और एक चम्मच ऑयल डाल करके इसको एकदम बढ़िया सा चिकना कर लेंगे। इससे ये बिल्कुल भी चिपकेगा भी नहीं और बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा डो। तो ये देखिए ये अच्छे से हमने इसको चिकना कर दिया है, एकदम सॉफ्ट हो गया है डो, बहुत ही बढ़िया है ये डो इस वक्त। और अब इसको इस तरीके से हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, एक बड़ी सी लोई की तरह। इसे बेलना आसान हो जाएगा इस तरीके से करने से और बिल्कुल भी फटेगा नहीं है साइड से।
तो ये देखिए, एक बढ़िया सा हमने बड़ा सा पेड़ा बना लिया है। अब इसको हम बेल लेते हैं। तो एजेस को थोड़ा सा क्लीन करते हुए आप इसको बेल लें। और इसको बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है और पतला भी नहीं रखना है। ये देखिए कुछ इस इतनी थिकनेस होनी चाहिए इसकी। तो अब इसको हम कट करेंगे तो आप कोई से भी शेप से इसको कट कर सकते हैं। मेरे पास ये छोटे से हार्ट वाला कटर है तो मैं उसी से कट कर रही हूँ। आप चाहे तो किसी भी ढक्कन का भी यूज़ कर सकते हैं, किसी भी बॉटल का या किसी भी कंटेनर के ढक्कन का यूज़ कर सकते हैं इसको राउंड कट करने के लिए। तो ये देखिए, ये हमने कट कर लिया है छोटे छोटे हार्ट्स के शेप में। और अब इसको हम अलग कर लेते हैं, एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं ये छोटे छोटे हार्ट्स। और बच्चों को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। मेरे घर में तो ये बनाते ही चट हो गया। ये देखिए तो हमने ये निकाल लिया है और ये जो बचा हुआ डो है इसे वापस से इसी तरीके से बेल करके हार्ट्स के शेप में हम कट कर लेंगे, बिल्कुल उसी तरीके से। और उतना ही इसकी मोटाई भी रखनी है जो बचे हुए डो हैं। देखिए इसी तरीके से मैं इससे भी बना ले रही हूँ। बहुत ही आसान है इसको बनाना। तो इसको भी हम निकाल करके प्लेट में रख लेते हैं। तो अब इसे हम पकाने की भी तैयारी कर लेते हैं। तो इसे हम बिना ओवन के ही बनाएंगे। ये देखिए मैंने एक कढ़ाई में तेल रख दिया है गरम होने के लिए। मीडियम हॉट होना चाहिए तेल, हल्का सा यानी गरम होना चाहिए, बहुत तेज़ गरम नहीं होना चाहिए। और इन लिटिल हर्ट्स को हम इसमें डाल देते हैं। आप देख सकते हैं कैसे हल्के हल्के से बबल्स आ रहे हैं। तो बिल्कुल ऐसे ही तेल को गरम करना है और एक बार में जितने आए उतने ही डाल दें। और उसके बाद डेढ़ मिनट के लिए इसको हम ऐसे ही पकने देते हैं। और डेढ़ मिनट के बाद में, कुछ एक से डेढ़ मिनट के बाद में इनको हम पलट देते हैं। तो बहुत ही सावधानी से इसको पलटिए, अदरवाइज़ ये टूट सकता है। तो एक साइड से अभी ये हल्के से ही हुए हैं, तो बहुत ज़्यादा इनको चलाने की ज़रूरत नहीं है। एक बार पलटने के बाद जब नीचे से सिक जाएं तो एक बार इन्हें और पलट देंगे। देखिए इस तरीके से। और ये बहुत ही जल्दी पक जाते हैं, चार से पाँच मिनट के अंदर ही ये पक जाते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से हो गए हैं। तो इसको अब हम निकाल लेते हैं। तो मैं स्ट्रेनर पे निकाल दे रही हूँ जिससे एक्स्ट्रा ऑयल इसका नीचे ड्रिप हो जाए। ये देखिए बढ़िया कलर भी आ गया है। तो ये हमने निकाल दिया और जो बाकी बचे हुए लिटिल हार्ट्स हैं इनको भी हम बिल्कुल उसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। और इनको भी मैं पलट देती हूँ।
और ये भी हो चुके हैं, इनको भी हम निकाल लेते हैं। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही खस्ता ये हमारे बिस्किट्स तैयार हुए हैं, ज़ीरा बिस्किट्स आटे के। और ये बहुत ही बढ़िया, बहुत ही क्रिस्पी बने हैं। तो मैं आपको इसे तोड़ करके भी दिखा देती हूँ कि कितने बढ़िया बने हैं। ये देखिए, बहुत ही अच्छे हमारे बिस्किट्स बने हैं। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर भी ज़रूर क्लिक कीजिए जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मैं मिलूँगी मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।